हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू माई चैनल इस वीडियो में बात करेंगे हर्याना में हुए एक्जाम के रिजल्ट के बारे में जैसा कि हमें पता है कि काफी सारे कैंडिडेट यहां पे अपने रिजल्ट का बेट कर रहे हैं और यह जो रिजल्ट आया है ओविसली इसका भी है तो यह लगा लीजिए कि टाइम तो लगेगा आपका 15 दिन के आसपास तो लगी जाएगा एक दिन में 4000 बच्चों को करना पड़ेगा इनको फिजिकल के लिए अब इसके बारे में बात करतें कट ओफ क्या रही है कट ओफ आप देख सकते हैं यह और यहां पर मैं बात कर रिजल्ट ओफ अर्याना सिविल सर्विस जुडिशियल ब्रांच प्रिलिम्नरी एक्जामिनेशन दो हजार बीस इकिस जो कि यहां पर 13 नमंबर को कराया गया था बही यह नीचे रॉल नंबर है जिन जिन का यहां पर क्वालिफाई हुआ है और नमबर आरी ने से अगर बात करें तो नमबर ओपोस्ट 166 और यहां पर टैन मल्टिपल किया है तो 1660 प्लस बारा ब्रैकिट 1672 कैंडिट कट ओफ यहां पर 356 और यहां पर आगे दूसरी काटेगरी की बात करें प्रिलिम्स का रिजल्ट है यह ठीक है जुडिशियल ब्रांच का जो निकले बैकवर्ड क्लास ए बीसी ए की बात करें तो 220 और 206 से ट्रहिए कट ओफ और बैकवर्ड क्लास बी मतलब बीसी बीसी बी तो कैटेगरी यह स्वरी कट ओफ देखिए 333 और यहां पर विकेंसी थी ग्यारा टैन मल्टिपल किया है प्लस तो ब्रैकिट तो 112 कैंडिट इस की ब इसमसी 94 एसमबीसी 127 दी एसम जनरल की यहां पर 142 गई है डी एसमसी की 93 डी एसमबीसी की 220 बीसीबी की 96 बाकि आप देख सकते हैं वहीं यहां पर ठीक है यह यह आपका रिजल्ट है जो की जारी किया है एच पीसी ने और यह पीड़ी वालों की है तो यहां पर आपका रिजल्ट हो गया है जारी 712 2021 का नॉटिस है और यह जो आपका एक्जाम हुआ था यह हुआ था 13 11 2021 प्रिलिम्स का रिजल्ट है इसके बाद आपका मेंस होगा तो यह है एक official notification HPSC के दवारा तो आपको notification कैसे लगी और अगर आपने चैनल subscribe नहीं किया तो please कर दीजिएगा and please like the video and share the video also thank you so much thank you for watching